नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सबके लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में कितना नंबर आने पे पास होते हैं, कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और कितना नंबर आने पे बैक लगता है। पूरा डिटेल में इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि ba परीक्षा में अगर पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आप ba परीक्षा में पास होना चाहते हैं तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपको सौ परसेंट में से छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा। यानी कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा। अगर आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता है तो आपको पचहत्तर में सत्ताईस नंबर लाना होगा। अगर आपका पचास नंबर का पेपर होता है तो आपको पचास में से अठारह नंबर लाना होगा। यानी कि आपका पेपर चाहे सौ नंबर का हो, चाहे पचहत्तर नंबर का हो, चाहे पचास नंबर का हो, अगर आपको ba परीक्षा में पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपको सौ परसेंट में से छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा। दोस्तों ये तो हम लोगों ने जान लिया कि ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। आगे दोस्तों हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे कि ba परीक्षा में किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे पास होते हैं, किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे बैक लगता है, सब कुछ हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे। तो आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और रिजल्ट के माध्यम से जानते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने पहला रिजल्ट आया है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और उर्दू। यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पर दोस्तों हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से अठारह नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चौबीस नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए कम से कम सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा। जबकि दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में केवल अठारह नंबर आया है, सेकेंड सेमेस्टर में चौबीस नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से कम आया है, इसलिए दोस्तों हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। अब दोस्तों पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से सोलह नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से अड़तीस नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, जबकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है। क्योंकि दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से कम है, इसलिए दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, जबकि दोस्तों सेकेंड सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है, इसलिए दोस्तों सेकेंड सेमेस्टर के अंदर आपका पासिंग नंबर आया है। अब दोस्तों उर्दू की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि उर्दू के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से साठ नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से छप्पन नंबर आया है। यानी कि उर्दू के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब दोस्तों फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ पचपन है, पार्ट टू में दो सौ अंठावन है, पार्ट थ्री में दो सौ बारह है। और यहाँ पर दोस्तों ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सात सौ है। और यहाँ पर दोस्तों रिजल्ट की बात की है तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि फेल दिखा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे फेल क्यों दिखा रहा है ध्यान समझिए। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दोस्तों हिस्ट्री के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, यानी कि हिस्ट्री के अंदर इसका दोनों सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से कम आया है। और यहाँ पर दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से कम आया है, यानी कि इसका दो सब्जेक्ट का मिला करके तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका दो सब्जेक्ट का मिला करके तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर ना आने की वजह से यहाँ पर दोस्तों इसको फेल किया गया है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि अगर आपका किसी एक सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी दो सब्जेक्ट का मिला करके अगर आपका तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको फेल कर दिया जाएगा। अब दोस्तों हम लोग दूसरे रिजल्ट को देखते हैं और दूसरे के माध्यम से समझते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने दूसरा रिजल्ट आया है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और सोशोलॉजी। यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पर दोस्तों हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से तैंतीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से इक्यावन नंबर आया है, यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है जबकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है। क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए कम से कम छत्तीस नंबर लाना होगा, जबकि दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से कम है, सेकेंड सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से ऊपर है। इसलिए दोस्तों हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है जबकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है। अब दोस्तों पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से छत्तीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से सैंतालीस नंबर आया है, यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। अब दोस्तों सोशोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से उनचास नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से पचास नंबर आया है, यानी कि सोशोलॉजी के अंदर भी आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब दोस्तों फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ चौवन है, पार्ट टू में दो सौ छाछठ है, पार्ट थ्री में दो सौ अठारह है। और यहाँ पर दोस्तों ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सात सौ अड़तीस है। और यहाँ पर दोस्तों रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पास दिखा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे पास क्यों दिखा रहा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे इसका हिस्ट्री के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, फिर भी दोस्तों यहाँ पे इसको पास क्यों किया गया है, तो यहाँ पर दोस्तों इसका पास इसलिए दिखा रहा है और यहाँ पर दोस्तों इसको पास इसलिए किया गया है क्योंकि दोस्तों जब आप फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर के नंबर को जोड़ेंगे, यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका जो फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में जो नंबर आया है, हिस्ट्री के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर के नंबर को जब जोड़ेंगे तो यहाँ पर दोस्तों इसका बहत्तर नंबर से ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों इसका बहत्तर नंबर से ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पर दोस्तों इसको पास किया गया है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि अगर आपके किसी दो सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी एक सब्जेक्ट में अगर आपका किसी भी सेमेस्टर में कम नंबर आता है और दोनों सेमेस्टर के नंबर को जोड़ने पर अगर आपका बहत्तर नंबर से ऊपर आता है, यानी कि बहत्तर नंबर से अगर आपका ऊपर आता है दोनों सेमेस्टर के नंबर को जोड़ने पर, तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको पास कर दिया जाएगा। क्योंकि दोस्तों पासिंग के लिए नियम यही है कि अगर आपका किसी दो सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी एक सब्जेक्ट में अगर आपका पासिंग नंबर नहीं आता है और दोनों सब्जेक्ट के नंबर को जोड़ने पर अगर आपका बहत्तर नंबर से ऊपर आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको पास कर दिया जाएगा। दोस्तों यही पासिंग का नियम है। अब दोस्तों हम लोग तीसरे रिजल्ट को देखते हैं और तीसरे के माध्यम से समझते हैं।
यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने तीसरा रिजल्ट आया है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, पॉलिटिकल साइंस, सोशोलॉजी और ज्योग्राफी। यहाँ पर दोस्तों पॉलिटिकल साइंस और सोशोलॉजी के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है और यहाँ पर दोस्तों ज्योग्राफी के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पचहत्तर पचहत्तर नंबर का पेपर हुआ है और यहाँ पर दोस्तों ज्योग्राफी के अंदर आपका प्रैक्टिकल भी हुआ है। यहाँ पर दोस्तों पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चौहत्तर नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दी कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए कम से कम छत्तीस नंबर लाना होगा, जबकि दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में बावन नंबर आया है, सेकंड सेमेस्टर में चौहत्तर नंबर आया है, यानी कि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। इसलिए दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। अब दोस्तों सोशोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से आठ नंबर आया है और सेकंड सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है। यानी कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, जबकि सेकंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से कम है। इसलिए दोस्तों सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, जबकि सेकंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है। अब दोस्तों ज्योग्राफी की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि ज्योग्राफी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पचहत्तर में से अठारह नंबर आया है और सेकंड सेमेस्टर में पचहत्तर में से तीस नंबर आया है। यानी कि ज्योग्राफी के अंदर भी आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। कि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए पचहत्तर में सत्ताईस नंबर लाना होगा, जबकि दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में केवल अठारह नंबर आया है। इसलिए दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में सत्ताईस नंबर से कम आने की वजह से यहाँ पर दोस्तों ज्योग्राफी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, जबकि सेकंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है, क्योंकि सेकंड सेमेस्टर में आपका सत्ताईस नंबर से ऊपर है। अब दोस्तों ज्योग्राफी के अंदर जो प्रैक्टिकल अगर प्रैक्टिकल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों प्रैक्टिकल के अंदर आपको तिरालीस नंबर मिला है, यानी कि ज्योग्राफी के अंदर जो प्रैक्टिकल हुआ है प्रैक्टिकल में आपको अच्छा खासा नंबर मिला है। अब दोस्तों फाइनल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ अड़सठ है, पार्ट टू में दो सौ बयासी है, पार्ट थ्री में दो सौ सतहत्तर है। और यहाँ पर दोस्तों ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आठ सौ सत्ताईस है। और यहाँ पर दोस्तों रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि फेल दिखा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे फेल क्यों दिखा रहा है ध्यान समझिए। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दोस्तों सोशोलॉजी के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है और ज्योग्राफी के अंदर भी इसका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, यानी कि इसका दो सब्जेक्ट का मिलाकर के दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। तो यहाँ पर दोस्तों दो सब्जेक्ट का मिलाकर के दो सेमेस्टर में पासिंग नंबर आने की वजह से यहाँ पर दोस्तों इसको फेल किया गया है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि अगर आपका किसी एक सब्जेक्ट पर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी दो सब्जेक्ट का मिलाकर अगर आपका दो सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको फेल कर दिया जाएगा। दोस्तों अगर आपको BA एग्जाम में पास होना है तो बस आपको एक बात याद रखना होगा कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा। अगर आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए पचहत्तर में सत्ताईस नंबर लाना होगा। और अगर आपका पचास नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए पचास में अठारह नंबर लाना होगा। अगर आप इस बात को याद रखेंगे और इस बात को याद रखेंगे, अगर आप मेहनत करेंगे नंबर लाएंगे तो आप दोस्तों कभी फेल नहीं होंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। Thank.